हम लोग को लैट्रिन सब कुछ लैट्रिन मिल गई है सब आने जाने का रास्ता सही हो गया।
हम्म।
सब कुछ।
लैट्रिन वगैरह बनी है आने के बाद उनके। तो आप लोग बीजेपी को इस बार समर्थन
बीजेपी को वोट देते हैं।
पर अमेठी तो ऐसे कहा जाता है कांग्रेस का गढ़ है, बहुत पुरानी सीट।
हाँ, जब था तो।
अब नहीं है। तो वो तो बोलती हैं कि आदर्श गांव है जो ये है आपका गांव।
वो ठीक है, वो तो पूरा देख रहे हो कितना है कितना नहीं है, क्या कराए हैं क्या नहीं कराए, तो आपके समझ में आ रहे होगे, आप कैमरा चला रहे देख रहे,
हम्म। हम्म।
हमारे बताए नहीं, आप देख लीजिए खुद।
ये अमेठी का सुजानपुर गांव है। आज बुधवार का दिन है तो गांव के बाहर बाजार लगा हुआ है जो सप्ताह में दो दिन लगता है।
दोनों को लेना।
ये राहुल हैं, बाजार में छोला टिक्की की दुकान लगाते हैं। पता चला कि पूरा बाजार इनकी टिक्की का दीवाना है तो मैंने भी खाई। बाजार की चहल पहल अब इस गांव के लोगों के लिए कोई नई बात नहीं है। इन्हें रोज़मर्रा की ज़रूरतों की सारी चीज़ें इसी बाजार में मिल जाती हैं और इतनी गर्मी में कहीं दूर नहीं जाना पड़ता। गर्मी से निपटने के लिए ये काका ठंडे पानी से नहा रहे हैं। शाम होने को आई है तो आइए आज की शाम सुजानपुर गांव में बिताते हैं। ये गांव सरकार की सांसद Adarsh Gram Yojana का एक हिस्सा है और इसे केंद्रीय मंत्री smriti irani ने गोद लिया हुआ है।
ये नाली नहीं बनी क्या?
नहीं
हाँ, नहीं बनी है?
नहीं
कब से नहीं बनी है?
बहुत दिन हो गए।
क्या नाम है आपका?
धर्मपाल।
यहीं रहते हैं ना आप?
हाँ, ये हमारा घर है।
तो ये तो smriti irani जी गोद ली हुई ना आपके गांव को, तो काम कराए हैं वो?
हाँ, गोदी हाँ। तो काम जो सामने नहीं है आपके जो नहीं हाँ देख रहे हो आप, खुद ही देख रहे हो कैसे बने, आगे भी जाके देख लो।
ये तो गंदगी है, पूरा नाली नहीं बनवाई है। हम्म। तो कितनी बार आई वो आपके गांव में?
आए दो तीन बार गांव में नहीं आते हैं, वहीं चौरा रोड पे आते हैं, रोड पर से हाँ, बाजार के पास आते हैं, वहाँ से चले जाते हैं।
बा-, बाजार के पास।
गांव में, गांव के अंदर हिलते ही नहीं तो क्या
तो आप लोग खुश हो उनके काम से?
काम तो खुश है, हाँ काम काम अच्छे है, मतलब खाली यहाँ हो नहीं रहा।
खुश हैं आप काम से? अच्छा, आपके गांव में नहीं हुआ इतना, या ये नाली से परेशान हो?
क्या करते हो आप?
दिहाड़ी करते हैं
दिहाड़ी करते हैं। किधर?
गौरीगंज में।
गौरीगंज जाते हैं। हाँ। कितना पैसा मिलता है दिहाड़ी का?
तीन साढ़े तीन सौ मिल जाता है।
तीन सौ रुपये दिन का मिल जाता है। चलिए, हम देखने आए हैं आपका गांव कैसा है।
नहीं नहीं, देख लो आगे जाके देख लिया अब, अब खुद ही देख लिया आप कैसे आए।
हाँ।
एक नलका नहीं ना सही, जितना सरकारी है।
सरकारी नल, सरकारी नल का नहीं चलता है?
कोई नहीं चलता। देख रहे हो कैसे है, यहाँ भी देखो, रोड पे भी देखो, पूरे गांव में देख लिया आप जाके।
हम्म। तो सरकारी नलके नहीं चलते हैं आपके गांव में?
नहीं, कोई नहीं।
आज बैठ जाऊं मैं आपके पास क्या इधर? हम आए दिल्ली से, तो आपका गांव जो है देखने आए हैं कि कैसा है।
अच्छा भैया, भैया इसको smriti irani गोद में ले आए। हाँ, कोई काम भा नहीं ना, देख रहे हो कितना काम हो रहा है कितना काम नहीं हो रहा है।
हम्म
गोद ले क्या फ़ायदा है? तुम दिखा रहे हो कि ये कर देंगे वो कर देंगे, पूरा उधर से देखो रास्ता एक नहीं बनी, पूरा एकदम रास्ता पूरा एकदम सब जोन जोन पानी जोन जोन डाला जोन जोन खांचा वो सब वो गांव में जाके देखो क्या पोजीशन है उसका।
हम्म हम्म नहीं हुआ है काम इधर
हाँ, कुछ नहीं ना काम हुआ। ये तो पहले के काम हुआ है, ये आज का काम नहीं है, जब से पाँच साल के पहले काम हुआ हुआ।
तो तो ये सड़क वड़क जो सब बनी हुई है कब बनी?
हाँ, ये पहले ये पहले का काम हुआ है।
पहले बन गई थी।
हाँ,
हम्म क्या नाम है आपका?
नसीब।
नसीब। तो आप क्या काम करते हो नसीब भाई?
हाँ, हम भाई खेती बाड़ी करते हैं।
खेती बाड़ी करते हो।
हाँ,
तो वो तो बोलती हैं कि आदर्श गांव है जो ये है आपका गांव।
वो वो ठीक है, वो तो पूरा देख रहे हो कितना है कितना नहीं है, क्या कराए है क्या नहीं कराए, तो आपके समझ में आ रहे होगे, आप कैमरा चला रहे देख रहे,
हम्म हम्म
हमारे बताए नहीं, आप देख लीजिए खुद।
जैसे क्या होना चाहिए था कुछ बताइए आप, जैसे गांव में अगर काम होता।
इसमें जैसे जैसे गांव में नाली हुआ है, नाली की सफाई होती बढ़िया एकदम पिच रहता।
हम्म हम्म ये तो ब्लॉक हो गई है अभी ना, इधर तो बंद हो।
हाँ, ब्लॉक हो गई है।
हाँ
उधर रास्ता जो है वो गांव को जो गए है उधर इस पे जो ना खरिंजा पूरा पानी भरा हुआ है, पूरा खंदक हुआ है।
हम्म
आषाढ़ लगेगा बारिश होगी पूरा एकदम सत्यानाश हो जाएगा।
हाँ तो ये जो सड़कें हैं ये आप बता रहे हो कि smriti irani के सांसद बनने से पहले ही बन गई थी।
जिसमें हाँ हाँ, ये पहले की बनी हुई है, नहीं पूछिए उन लोगों से।
हम्म
इन भाई साहब की बात सुनकर तो आपको पता चल ही रहा होगा कि ये सरकार से नाराज़ हैं और इनका मानना है कि smriti irani ने गांव के लिए कुछ खास काम नहीं किया है। हालांकि गांव तक जाने वाली सड़कें नई बनी हुई नजर आती हैं, मगर सड़कों के अलावा गांव में शौचालय और बिजली जैसी बुनियादी ज़रूरतों का हाल जानने के लिए हमने और लोगों से बात की।
यहाँ पर बीजेपी समर्थक ज्यादा है
बीजेपी हाँ ज्यादा है बीजेपी नंबर एक के आगे।
आपके गांव में?
हाँ हाँ,
हाँ।
यहाँ पोलिंग जीत जाती भर के थूक।
पोलिंग ये पोलिंग पूरी जीतती है।
हम्म बीजेपी इस बार जीतेगी?
हाँ अब क्या भी जीत अब देखो अब तो बता नहीं सकते भाई।
जीते, हाँ। पर ये बता रहे हैं काम नहीं किया है smriti irani ने कुछ इधर गाँव।
हो रहा है लेकिन पाँच साल में जितना किया उतना ठीक ही कर करके दिखाया है।
हाँ, आपका क्या नाम है?
और वहाँ राकेश कुमार।
क्या करते हो आप राकेश भाई?
ये इंजीनियर दुकान।
अच्छा, दुकान है आपके पीछे। तो कुछ काम हुआ है? ये तो वो मना कर रहे हैं, कह रहे नहीं क्या।
काम तो जो हुआ है पाँच साल में उतना फिर भी ठीक हुआ है।
हम्म
हाँ, पानी टंकी
अच्छा, एक बात बताइए, जैसे जब राहुल सांसद थे
तो उनके वो उसमें तो हमको नहीं मालूम कितना क्या
तो उसमें ज़्यादा काम हुआ कि smriti irani के आने के बाद?
इसमें दिखाई दे रहा है।
इसमें ज़्यादा काम हुआ।
हम लोग को लैट्रिन सब कुछ लैट्रिन मिल गई है सब आने जाने का रास्ता सही हो गया।
हम्म।
सब कुछ।
लैट्रिन वगैरह बनी है आने के बाद उनके। तो आप लोग बीजेपी को इस बार समर्थन
बीजेपी को वोट देते हैं।
पर अमेठी तो ऐसे कहा जाता है कांग्रेस का गढ़ है, बहुत पुरानी सीट।
था जब था तो
अब नहीं है, अब गढ़ नहीं है गाँव।
आपकी गलत है, आपकी समझ में आ जाएगा क्या कौन।
आप कह रहे हैं अब की बार समझ में आ जाएगा।
हाँ, आपकी समझ में आ जाएगा।
यार ये तो चार तारीख को पता चलेगा फिर। <laughs>
हम लोगों के लिए यही आने जाने वाला।
smriti irani यहाँ से निकल जाएंगी।
लग रहा है आपको भी हम्म। हम्म। अच्छा एक बात बताइए, जैसे आपका जो गांव है, ये गांव और जो बाकी के गांव हैं उनमें कुछ अंतर आपको लगता है? थोड़ा सा बेहतर है बाकी गांवों से ये?
नहीं, दूसरे मौजे में तो नहीं बता सकते हैं, उसमें तो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे तो पोलिंग पर नंबर एक के कांग्रेस वो भाजपा
हम्म हम्म निकल जाएगी। नहीं मैं पूछ रहा हूँ जैसे गांव में जो आपके विकास हुआ है वो बाकी गांवों से ज़्यादा हुआ है क्या?
जी। नहीं हुआ है, नहीं हुआ है,
हुआ है ना, बाकी से ज़्यादा हुआ। हम्म
नंबर एक के हैं कि जो के निकले हाँ।
निकल जाएगी। चलिए ठीक।
हम लोगों के लिए रास्ता बना कर रख
हाँ ये कहाँ जाता है रास्ता?
चार पांच घर हैं इधर से और उधर से आते हैं तो उधर इतना पानी भरा रहता है।
तो इधर सड़क नहीं बनी है आप लोगों के?
आपके लिए निकल गए थे
हाँ।
ये
कहाँ है आपका घर?
ये भाई
थोड़ा अंदर घर है आपका तो।
दस दो तीन।
अच्छा एक बात बताइए राकेश जी, राकेश नाम है ना आपका? तो यहाँ हर घर में बाथरूम है ऐसे शौचालय?
ये सब सब यही के जी बना हुआ है उसके बाद में दो एक बना हुआ है।
सभी घर में है ना? हम्म।
इधर से आने जाने के लिए पाइप पड़ी है पानी के लिए, टंकी के लिए पानी यहाँ आ गया है।
हम्म। हम्म।
बाकी जो है आने जाने के लिए ये रास्ता क्लियर हो जाता
और शौचालय बन गया है।
है। यहाँ तक खरिंजा लगा हुआ है।
हम्म।
इन्हीं सब ऊँचा दस
तो ये शौचालय पहले बने हुए थे आप लोगों के गाँव में कि अभी बने कुछ टाइम पहले?
इन्हीं की इन्हीं की सरकार।
इन्हीं के आने के बाद, smriti irani के आने के बाद। तो पहले नहीं बने थे। हाँ। तो अब हर घर में है शौचालय।
हर घर में।
ये तो अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है शौचालय। हम्म।
साल 2019 में गोद लिया गया ये गांव एक बड़ी योजना का हिस्सा है। सांसद Adarsh Gram Yojana के तहत सरकार ने पिछले पाँच सालों में 24 राज्यों में कुल उनतीस हजार से ज़्यादा गांवों को गोद लिया है और उसमें से 6000 से ज़्यादा गांव अब तक आदर्श ग्राम घोषित कर दिए गए हैं, यानी वो गांव जहां आधुनिक विकासशील भारत की सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। सुजानपुर भी सरकार के मुताबिक एक ऐसा ही गांव है। क्या आप लोगों को भी यही लगता है?
चुनाव के मौसम में शहर की चकाचौंध और बहसबाजी से दूर ये अमेठी का एक गांव है सुजानपुर, जिसे smriti irani द्वारा गोद लिया गया था, जो देश की गृह मंत्री, केंद्रीय मंत्री रही हैं, मैं माफ़ी चाहूँगा। इस गांव में लोगों से बात करने के बाद पता चला कि उनको कौन सी सुविधाएं पिछले पाँच साल में मुहैया कराई गई हैं। हालांकि लोगों का डाइवर्स ओपिनियन ज़रूर था, लेकिन बहुत से लोगों ने ये भी बताया कि smriti irani के बाद से उन्हें सिलेंडर मिल पाया है, उन लोगों को जो है शौचालय की सुविधा यहाँ पर उपलब्ध हो पाई है। smriti irani जब से आई हैं, कुछ सड़कों का निर्माण भी उन्होंने यहाँ पर कराया है। इस गांव को राजनीतिक तौर पर smriti irani अमूमन तौर पे एक आदर्श गांव ज़रूर बताती हैं। पिछले कुछ पाँच साल में जो इस गांव में डेवलपमेंट हुआ है वो प्रत्यक्ष ज़रूर है। हालांकि उसके अलावा गांव के कुछ जो निवासी हैं उनका ये भी मत था कि जो नालियां हैं गांव की उन पर ज़्यादा बारीकी से काम नहीं हुआ है। लेकिन इस गांव के लोग जो हैं वो क्या smriti irani को फिर से एक बार सरकार में आने का मौका देते हैं या फिर इस बार वो कुछ बदलाव की तरफ जाना चाह रहे हैं। अमेठी वैसे तो शुरुआत से कांग्रेस का गढ़ बताया जा रहा है, लेकिन साल 2019 में अमेठी की सीट कांग्रेस के हाथ से निकल गई थी। इस बार अब जब rahul gandhi यहाँ से कॉन्टेस्ट नहीं कर रहे हैं smriti irani के अगेंस्ट, तो देखना होगा कि क्या कांग्रेस अपनी इस गढ़ बताई जाने वाली सीट को फिर से हासिल कर पाती है या नहीं, या फिर smriti irani ने अमेठी की जनता को अपना लिया है और अमेठी की जनता ने smriti irani को अपना नया परिवार मान लिया है। कैमरा पर्सन मदन लाल के साथ Mojo Story के लिए सुजानपुर गांव से Harshit Sharma. कंधे पर सवालों का बस्ता टांग कर पाँच साल के लंबे वक्त को वादों की कसौटी पे नापने, बोलने की उत्सुकता से ज्यादा सुनने की जिज्ञासा लेकर आपकी कहानी को हजारों लोगों तक पर्दे के उस पार पहुंचाने, अपने देश को थोड़ा और बेहतर जानने, Mojo Story निकला है एक लंबे सफर पर विश्व की लोकतांत्रिक व्यवस्था के सबसे बड़े लोकसभा चुनाव को कवर करने के लिए। तो जुड़िए हमारे साथ, लिखिए कमेंट बॉक्स में और बताइए हमें कि कौन से नेताजी को कैमरे पर बुलाकर उनसे पाँच सालों का हिसाब मांगा जाए, कौन से शहर में जाकर अपने देश की सभ्यता को थोड़ा और बेहतर जाना जाए। शुरुआत होगी राजस्थान से। मैं Mojo Story की तरफ से आप सभी को आमंत्रित कर रहा हूं Mojo Story की इस खास इलेक्शन कवरेज में लोकसभा चुनाव साल 2024।